साहसी बालक। कुणाल विद्या मंदिर में कक्षा चार का छात्र था। वह जितना पढ़ने में तेज था, उतना ही स्वभाव से निर्भीक। पिताजी कहते थे,
कुणाल निडर और साहसी है और बच्चों की तरह छोटी छोटी बातों से नहीं घबराता।
एक बार की बात है, दीवार पर टंगी तस्वीर की एक कील निकल गई और तस्वीर उल्टी हो गई। तस्वीर का फ्रेम भारी था। यह भी खतरा था कि वह कभी भी नीचे गिर सकती थी। उस समय नीचे कोई होता तो उसे गहरी चोट लग सकती थी। घर में पिताजी या चाचा जी नहीं थे। माँ, बहन सब चिंता करने लगे। कुणाल ने अपने मित्र समीर को बुलाया। दोनों ने दीवार के साथ मेज लगाई। फिर दोनों मेज पर चढ़े। तस्वीर को एक हाथ से थामकर दूसरे हाथ से कील घुमाई। फिर दोनों ने सावधानी से उसे उतारकर मेज पर रख दिया। शाम को पिताजी ने यह बात सुनी तो दोनों बच्चों की बड़ी तारीफ़ की। समीर कुणाल के घर के पास ही रहता था। तीसरे घर में उसने कहा था कि वह माता-पिता के साथ एक शादी में जा रहा है, दो दिन बाद लौटेगा। दूसरे दिन कुणाल समीर के बिना अकेला ही स्कूल गया। स्कूल से वह लगभग चार बजे घर लौटा। घर की तरफ़ आते हुए अचानक उसकी नज़र समीर के घर पर पड़ी। खिड़की से उसे घर के अंदर रोशनी दिखाई दी। क्या समीर इतनी जल्दी लौट आया? लेकिन यह तो संभव नहीं है, क्योंकि शादी तो कल है। वे लोग रास्ते से थोड़े ही लौट आएँगे। उसका माथा ठनका। हो न हो, घर में कोई घुसा है। शायद चोर हो। फिर भी उसने सोचा कि वह पहले इस बात की जाँच कर लेगा। घर पहुंचकर उसने अपनी डायरी निकाली। उसमें समीर के पिताजी का मोबाइल नंबर था। उसने नंबर मिलाया। उधर से समीर के पिताजी की आवाज़ आई। बात करने पर उसे मालूम हुआ कि वे लोग अभी-अभी शादी वाले घर में पहुँचे हैं। कुणाल ने उन्हें और कुछ नहीं बताया। वह फिर समीर के घर की तरफ़ गया। दरवाज़ा अंदर से बंद था। दरवाजे पर ताला नहीं था। दरवाजे के पास एक मोटरसाइकिल खड़ी थी। उसमें दो हेलमेट टंगे हुए थे।
कुणाल को समझते देर नहीं लगी कि घर में दो मोटरसाइकिल चोर घुसे हैं। उसने स्थिति से निपटने की मन में योजना बनाई। उसने फ़ोन करके अपनी कक्षा के दो और लड़कों और एक लड़की सीमा को बुलाया। चारों ने मिलकर योजना को अंतिम रूप दिया। कुणाल ने उन्हें समझाया, हम घर की कुंडी बंद कर देंगे, जिससे चोर दरवाजे से न निकलें। अगर वे खिड़की से कूद कर निकलें तो मोटरसाइकिल लेकर भागना चाहेंगे। हम मोटरसाइकिल के दोनों टायरों से हवा निकाल देंगे। पुलिस को चोरों की खबर देकर चोरों पर निगरानी रखेंगे, जिससे वे भागना निकलें। बाकी तीनों ने हाँ भरी। कुणाल फिर बोला, मान लो पुलिस के आने से पहले चोर बाहर आ जाएँ, तो हमें सावधान रहना पड़ेगा। चोर पिस्तौल या चाकू लेकर चलते हैं। अगर उनके हाथ में पिस्तौल हो तो हम सामने नहीं आएँगे। अगर चाकू हो तो हम दूर रहेंगे और लाठी से उन पर वार करेंगे। फिर योजना के अनुसार उन लोगों ने काम किया। एक ने दरवाजे की कुंडी बंद की, दूसरे ने मोटरसाइकिल की हवा निकाली। लड़की ने पुलिस को चोरों की खबर दी। कुणाल अपने घर से दो तीन शीशों को तोड़कर टूटे कांच ले आया और खिड़कियों के नीचे डाले। वह अपने साथ तीन चार लाठियाँ भी लाया। उसने लाठियाँ दोनों लड़कों को देकर चोरों को रोकने के लिए उन्हें सड़क के दोनों ओर भेजा। वह और सीमा सामने के घर में छिपकर बैठ गए। घर का दरवाज़ा बंद है। कोई अंदर से बड़बड़ाने लगा। कुणाल को मालूम हो गया कि चोर बाहर निकलना चाहते हैं। अब वे खिड़की के रास्ते से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। सच में खिड़की खोलकर दोनों चोर नीचे कूदे। पैरों में कांच के टुकड़े चुभ जाने के कारण वे कराहने लगे।
उई माँ, मर गया मर गया।
फिर दर्द सहते हुए वे धीरे से मोटरसाइकिल की तरफ़ बढ़े। मोटरसाइकिल चालू हुई, लेकिन आगे बढ़ी नहीं। चोरों को मालूम हुआ कि वे घिर गए हैं। कोई उन्हें फंसा रहा है। उन्होंने हवा में गोली चलाई, जिससे कोई उनके पास न आए। लेकिन पैर में दर्द के कारण वे भाग नहीं सके। दूर खड़े लड़कों ने आने जाने वाली गाड़ियों को रोक लिया। दोनों तरफ़ रास्ता बंद हो गया तो चोर बौखलाए। वे पिस्तौल लेकर आगे बढ़ने की कोशिश करते।
कुणाल और सीमा उन पर पत्थर फेंकने लगे। चोरों को यह भी नहीं मालूम हुआ कि पत्थर कहाँ से आ रहे हैं। कुणाल ने चोरों को आगे जाने से रोके रखा। इतने में पुलिस की गाड़ी का सायरन सुनाई दिया। चोरों को पकड़ने के बाद पुलिस ने कहा,
वाह, इन छोटे बच्चों ने यह कमाल किया और कुणाल की जितनी भी तारीफ़ करें, कम है।
पुलिस के जाने के बाद कुणाल बोला, आप खिड़कियों के नीचे के कांच हटा लें, कहीं और किसी के पैर में ना लग जाएँ।